नमस्कार दोस्तों, आज के डेट में हमारी जो भी समझ है क्लाइमेट चेंज को लेकर उसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन साइंटिस्ट को जाता है, क्योंकि साइंटिस्ट की वजह से ही हमें पता चल पाता है कि ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से कितना ज्यादा प्रॉब्लमेटिक होता जा रहा है, कितना ज्यादा टेम्परेचर बढ़ रहा है, जिसकी वजह से आज हम ग्लोबल वार्मिंग की बात करते हैं, क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं। अगर साइंटिस्ट हमें इसके बारे में नहीं बताते तो कहीं ना कहीं हम इसको अभी भी अवॉइड करते और जो एक्चुअल चीजें हैं उसके ऊपर शायद फोकस नहीं किया जा सकता था। और इसी की वजह से इस बार का जो Nobel Prize in Physics है वो दिया गया है तीन साइंटिस्ट को जिन्होंने क्लाइमेट चेंज की अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए यहां पर कंट्रीब्यूशन किया है। ये आप देख सकते हो यहां पर जो तीन साइंटिस्ट हैं वो एक यूएसए से बिलोंग करते हैं, जर्मनी से और इटली से। इन तीन साइंटिस्ट को यहां पर Nobel Prize in Physics दिया गया है। तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि किस तरह का कंट्रीब्यूशन रहा है, तीनों साइंटिस्ट ने क्या-क्या कंट्रीब्यूट किया है जिसकी वजह से उनको ये Nobel Prize मिला है, और ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट से समझने की कोशिश करेंगे क्लाइमेट चेंज के बारे में। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ डॉट कॉम पर जा सकते हैं, वहां पर सारी जानकारी आपको हमारे कोर्सेज के बारे में मिल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। यहां पर जो तीन साइंटिस्ट हैं उनके नाम आप यहां पर देख सकते हो, सुक्योरो मनाबे, दूसरे हैं क्लॉस हेसलमैन, तीसरे हैं जॉर्जिया पैरासी। ये तीन साइंटिस्ट हैं जिनको Nobel Prize in Physics दिया गया है। और ओवरऑल मैं आपको इनका कंट्रीब्यूशन बताऊं तो बताया जा रहा है कि जो कॉम्प्लेक्स फिजिकल सिस्टम होता है फिजिक्स के अंदर, जो कॉम्प्लेक्स फिजिकल सिस्टम होता है उसकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो बढ़ाने में मदद की है, क्योंकि इसी के माध्यम से हमें पता चल पाया है कि जो क्लाइमेट चेंज है उसका क्या प्रभाव पड़ सकता है। अब ध्यान रखिएगा, जब हम क्लाइमेट चेंज कहते हैं तो अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्लाइमेट और वेदर में। जो वेदर होता है वो हम डे टू डे की बात करते हैं, शॉर्ट टर्म की बात करते हैं। जैसे हम पूछते हैं ना कि आज या कल या फिर एक हफ्ते के अंदर आपके एरिया में वेदर कैसा होने वाला है, रेनी वेदर हो सकता है, कैसे भी प्रकार का हो सकता है। लेकिन क्लाइमेट क्या होता है, एक लॉन्ग फिनोमिनन होता है। एक पर्टिकुलर एरिया में, जैसे कि भारत के अंदर मानसून क्लाइमेट बोला जाता है, राइट। तो क्लाइमेट एक लॉन्ग पर्सपेक्टिव से देखते हैं, अगर इसके अंदर चेंज आता है उसी को हम कहते हैं क्लाइमेट चेंज। और यहां पर आप देख सकते हो इसी से रिलेटेड यहां पर जो Nobel Prize है वो इस बार दिया गया है। अब क्वेश्चन आता है कि जो तीनों साइंटिस्ट हैं उन्होंने क्या-क्या किया था। देखिए सबसे पहले यहां पर बताया जा रहा है कि जो सुक्यूरो मैनाबे हैं उन्होंने 1960s में बेसिकली डेमोन्स्ट्रेट किया था कि किस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड जो बढ़ता है, कार्बन डाइऑक्साइड आपको पता है एक प्रकार का ग्रीन हाउस गैस है, जितना ज्यादा प्रोड्यूस होगा उसकी वजह से जो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है वो आपका बढ़ता जाता है। लेकिन ये तो हम आज समझ पा रहे हैं, राइट। पहले शायद उसके बारे में उतनी जानकारी नहीं थी, पहले उतना प्रूफ नहीं था, लेकिन 1960s में मनाबे ने यहां पर प्रूफ किया, डेमोन्स्ट्रेट किया कि किस तरह से जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसकी वजह से जो सरफेस टेम्परेचर है उसमें वृद्धि देखने को मिलती है। जैसे कि यहां पर ये आप मॉडल देख सकते हो, यहां पर ग्राफ बेसिकली एटमॉस्फेयर को शो कर रहा है। एटमॉस्फेयर में आपको पता है सबसे नीचे आता है ट्रोपोस्फियर, फिर स्ट्रेटोस्फियर, फिर मेसोस्फीयर, और इस तरह से आपको पता होगा। लेकिन यहां पर आप देख पाएंगे ये जो blue colour, black colour, red colour, ये दिखा रहा है in terms of carbon dioxide. जो ब्लू कलर है सबसे कम कार्बन डाइऑक्साइड वाला दिखा रहा है, फिर ब्लैक कलर उससे ज्यादा, रेड कलर उससे ज्यादा। तो जैसे जैसे अगर आप रेड कलर की तरफ बढ़ते जाओगे, इसकी वजह से जो टेम्परेचर है अर्थ का, सरफेस टेम्परेचर है, वो बढ़ते जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहां पर बताया गया है कि अगर कार्बन डाइऑक्साइड का, की जो मात्रा है उसको हम हाफ कर दें, आधा कर दें, इसकी वजह से जो टेम्परेचर है, सरफेस टेम्परेचर, वो 2.28 डिग्री सेल्सियस कम हो जाएगा, कूल हो जाएगा प्लेनेट हमारा। और लेकिन अगर हम इसको यहां पर डबल कर देते हैं जितना कार्बन डाइऑक्साइड है, उसकी वजह से यहां पर जो हीट है वो आपका वार्म हो जाएगा, दैट इज 2.36 डिग्री सेल्सियस ज्यादा हो जाएगा टेम्परेचर। तो इस तरह की चीजें डेमोन्स्ट्रेट की गई थी मैनबे के द्वारा नाइनटीन सिक्सटीज में। और इसकी वजह से क्या हुआ, क्योंकि सबसे पहले उन्होंने इसके बारे में बताया, उसकी वजह से आगे चलकर बहुत सारे मॉडल्स आने लगे। उन्हीं का ही एक आधार लेकर जो आगे के साइंटिस्ट थे उन्होंने मॉडल्स बनाया और इसी की वजह से सुक्योरो मनबे को यहां पर Nobel Prize दिया गया है। जो दूसरे साइंटिस्ट हैं यहां पर क्लॉस हेसलमैन, तो बेसिकली क्या होता है कि मनबे के बनाने के बाद, ये जो डेमोन्स्ट्रेट करने के बाद करीब 10 साल के बाद आप कह सकते हो जो हेसलमैन है उन्होंने यहां पर एक मॉडल क्रिएट किया और जो वेदर और क्लाइमेट है उसको लिंक किया। मैंने आपको पहले बताया था क्लाइमेट और वेदर में जो डिफरेंस होता है, तो वेदर और क्लाइमेट में यहां पर उसको लिंक किया और यह बताया कि भले ही यहां पर वेदर केओटिक होता है, जो, जो नेचर है वेदर का, मैंने आपको बताया ना, आज गर्मी है, कल सर्दी हो जाएगी, अचानक से ठंड हो जाएगी, बारिश होने लगेगी, इस तरह की चीजें देखने को मिलती हैं। तो वेदर तो चेंज होता रहता है, लेकिन उसके बावजूद जो मॉडल्स हैं, क्लाइमेट मॉडल्स हैं, वो काफी ज्यादा रिलायबल हैं और उसी के हिसाब से हमें चलना चाहिए। तो बेसिकली जो क्लॉस हेसलमैन है उनका ये कंट्रीब्यूशन था कि उन्होंने ये दिखाया कि जो ह्यूमन इन्फ्लुएंस है उसका कितना ज्यादा प्रभाव पड़ता है क्लाइमेट के ऊपर। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो, ये जो ब्लू कलर वाला ग्राफ आप देख रहे हो, ये शो कर रहा है कि नेचुरली अगर हमारे एटमॉस्फेयर में जो नेचुरल सोर्सेज होते हैं, जैसे कि आपने वॉल्केनिक इरप्शन के बारे में सुना होगा, तो उसकी वजह से जो गैसेस प्रोड्यूस होता है उसका हमारे, हमारे एटमॉस्फेयर पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो आप देख सकते हो कि उसका जो प्रभाव है वो कुछ खास नहीं है, यहां पर आप ब्लू कलर का देख सकते हो। लेकिन अगर आप रेड कलर का यहां पर देखिए, ये शो कर रहा है कि ह्यूमन इंटरवेंशन की वजह से, ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से जो, जो टेम्परेचर है वो बहुत ज्यादा राइज हो जाता है। आप देख सकते हैं कितना ज्यादा डिफरेंस है। तो उन्होंने ये शो किया था यहां पर और इसी की वजह से क्लॉस हेसलमैन को ये Nobel Prize दिया गया है। जो तीसरा प्राइज है जियोर्जिया पैरेसी, इनफैक्ट बताया गया कि जो जियोर्जिया पैरेसी हैं उनका बहुत बड़ा, इनफैक्ट उनका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है हमारे क्लाइमेट चेंज को समझने के लिए। मैंने आपको बताया ना कि सबसे पहले बेस तो तैयार कर दिया गया था यहां पर मैनबे के द्वारा, उसके बाद कई सारे मॉडल्स लाए गए। फाइनली जाकर जो पैरेसी थे उन्होंने क्या किया कि जो, जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है, जो फिजिक्स में कॉम्प्लेक्स चीजें होती हैं वो समझ नहीं आ पाता, उसको कहीं ना कहीं सॉल्व करने की कोशिश की ताकि जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है क्लाइमेट चेंज को लेकर वो ज्यादा अच्छे तरीके से हो सके। और इसीलिए आप देखोगे जैसे ही ये प्राइज अनाउंस किया गया तो जो पैरासी हैं उनका यही कहना था कि ये बहुत ज्यादा अर्जेंट है कि हम यहां पर क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए जो डिसीजन है वो तुरंत यहां पर लें। हमारी फ्यूचर जनरेशन को तुरंत समझना चाहिए कि अगर हम इसको, इसको लेकर अभी काम नहीं करेंगे तो आगे चलकर प्रॉब्लम हो सकता है। तो उनका क्लियर तौर पर कहना है कि क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा डिस्ट्रक्शन ला सकता है पूरे विश्व के अंदर। तो फाइनली अगर मैं बात करूं जो नोबेल कमेटी है, देखिए उनके जो चेयरमैन थे उन्होंने ये कहा है कि इस बार का जो Nobel Prize दिया गया है जिस पर्टिकुलर डिस्कवरी को लेकर, मैंने आपको बताया ना क्लाइमेट चेंज को लेकर, तो ये कहीं ना कहीं रेस्ट करता है ऑन सॉलिड साइंटिफिक Foundation. ये साइंटिफिक बेसिस पर हम कहते हैं, क्योंकि आपने सुना होगा पहले आप जैसे, अ, अ, डोनाल्ड ट्रंप थे जैसे, उनका कई बार ये ऐसा बयान आता था कि नहीं क्लाइमेट चेंज जैसी कोई चीजें नहीं होती हैं, लेकिन ऐसा गलत है। अगर आप साइंटिफिक जो है एविडेंस देखोगे तो उसमें क्लियरली समझ में आएगा कि नहीं क्लाइमेट चेंज जैसी चीज है एंड डेफिनेटली ये हमारे विश्व के लिए सही नहीं है। इनफैक्ट यहां पर मैं आपसे एक और चीज बात करना चाहता हूं कि क्लाइमेट चेंज अगर हम देखें तो उसकी शुरुआत कैसे होती है, मतलब इस शब्द का प्रयोग कब से स्टार्ट करना स्टार्ट कर दिया गया था। वैसे तो क्लाइमेट चेंज के बारे में सौ डेढ़ सौ साल पहले से कुछ कुछ चर्चा होने लगी थी, लेकिन एक्चुअल में अगर आप पर्टिकुलर ईयर देखोगे, डेकेड देखोगे, तो वो है आपका नाइनटीन एटीज़ में। 1988 स्पेशली बोला जाता है एक टर्निंग पॉइंट था, एक क्रिटिकल टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि ये एक वाटरशेड इवेंट हुए थे बहुत सारे उस पर्टिकुलर ईयर में। 1988 it is one of the hottest on record, और उस समय अमेरिका के अंदर बहुत ज्यादा ड्राउट पड़ा था, वाइल्ड फायर जैसी चीजें हुई थी, तो इसकी वजह से सबका ध्यान यहां पर क्लाइमेट चेंज की तरफ होने लगा। फाइनली एक साल के बाद 1989 में क्या होता है कि यूनाइटेड नेशंस के अंदर ही आईपीसीसी का क्रिएशन होता है, that is inter governmental panel on climate change. और फाइनली जाकर इसमें यही किया जाता है कि एक साइंटिफिक व्यू दिया जाए क्लाइमेट चेंज को लेकर, ताकि लोग इसको समझ पाएं। अगर आप लोगों से जस्ट ऐसा कहोगे कि नहीं क्लाइमेट चेंज हो रहा है, लेकिन लोग प्रूफ मांगे तो हम, तो आप क्या दोगे? तो एक प्रॉपर रिपोर्ट आनी चाहिए। तो अक्सर आप सुनते होंगे कि आईपीसीसी की लगातार रिपोर्ट आती रहती है। रिसेंट की अगर हम बात करें, जो सबसे बड़ा एक एग्रीमेंट हुआ था वो था कॉप 21 का 2015 में, पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के नाम से हम इसको जानते हैं, जहां पर 197, 197 कंट्रीज ने यह बोला कि जो ग्रीन हाउस गैस है उसको वो कट करेंगे, जो भी कार्बन डाइऑक्साइड जो भी चीजें रिलीज की जाती हैं, ताकि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के एंड तक जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो 2 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा इंक्रीज नहीं होना चाहिए। क्योंकि ज्यादातर एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगर ये 2 डिग्री सेल्सियस को क्रॉस किया तो एक बहुत बड़ा डिस्ट्रक्शन पूरे विश्व भर के अंदर हमें देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ कहानी है पूरी क्लाइमेट चेंज के बारे में। जहां तक जो फिजिक्स में अवार्ड दिया जाता है, अगेन यहां पर भी 10 मिलियन जो स्वीडिश क्राउन है वो दिया जाएगा। बेसिकली आप कह सकते हो करीब 1.15 मिलियन डॉलर। और ये जो प्राइस है वो क्योंकि 3 लोगों को मिला है तो तीनों में डिस्ट्रीब्यूट होगा, और गोल्ड मेडल दिया जाता है वो तीनों को यहां पर दिया जाएगा। जाहिर सी बात है कि इस बार कोविड के चलते जो एक प्रॉपर बैंक्वेट होता है वो ऑर्गेनाइज नहीं होगा, उनके होम कंट्री में ही ये प्राइज उनको दिया जाएगा। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो जो फिजिक्स में Nobel Prize होता है वो बहुत ज्यादा मायने रखता है, क्योंकि अल्फ्रेड नोबेल भी 1895 में जब उन्होंने अपना विल लिखा था तो सबसे पहला जो प्राइज उन्होंने मेंशन किया था वो था फिजिक्स वाला प्राइज, और इसी की वजह से नाइनटीन सेंचुरी में भी बहुत से लोगों के द्वारा फिजिक्स का बहुत ज्यादा महत्व दिया जा रहा था। इनफैक्ट यहां पर 2020 के पहले भी पिछले 5-6 वर्षों का क्या-क्या फिजिक्स के अंदर Nobel Prize मिला है किस चीज के लिए, वो आप यहां पर देख सकते हो। अगर मैं टोटल Nobel Prize के बारे में बात करूं तो अभी तक सबसे ज्यादा प्राइज फिजिक्स के अंदर ही दिया गया है, 114 आप यहां पर देख पाएंगे टोटल नंबर, और ये सारे आंकड़े भी आपको यहां पर मिल जाएंगे। तो ये पूरा वीडियो था रिगार्डिंग 2021 Nobel Prize in physics के बारे में। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो कि Who was the first Indian to win Nobel Prize? जी हाँ, first Indian to win Nobel Prize, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.